हाईवे पर सफर हुआ आसान, फास्टेक लगाकर फर्राटे से दोड़ेगी गाड़िया, पेक्ट्रोल पार्किंग और टोल से मिल गया छुटकारा, जाने क्या है हाईवे पर सफर का नया नियम, अगर आप हाईवे पर सफर करते हैं तो ये खबर आपके काम की है, एक दिसंबर से देशफर में हाईवे से गुजरने वाले वहानों पर फास्टेक सिस्टम लागू होने जा रहा है, इस सिस्टम से आपको किसी भी टोल पलाजा पर रुकने की जरूरत नहीं होगी, इतना ही नहीं स्टेक से आपके पेट्रोल और पार्किंग के पैसे भी आटोमेटिक कर जाएंगे, आईए पहले आपको बताते हैं कि फास्टेक आखिर है क्या और ये काम कैसे करता है, फास्टेक एक रेडियो फ्रिक्वेंसी टेक की तरह है, इसे गाड़ी की साइड स्क्रिन पर लगाया जाता है, इसके लगे रहने का फाइदा ये है कि गाड़ी के टोल प्राजा से होकर गुजरने के दुरान इस टेक के जरिये टोल पर गाड़ी की पहचान हो जाती है जितना टोल पेमेंट देना होता है उतनी राशी उस टेक के जरिये खुद से ही कट जाती है यानि अब किसी को टोल पर रुखने की जरूरत नहीं होगी फास्टेग से ही आप पार्किंग के चार्ज और पेटोल या डीजल भरवा भी सकते हैं इससे समय में भी बचत होगी कहां मिलेगा फास्टेग देश के सभी 537 टोल प्लाजाओं के साथ साथ NHAI भीट भरवाले शॉपिंग मॉल में भी एक टेग मोहिया कराने की योजना पर काम कर रहा है NHAI इन फास्टेग को टोल प्लाजा ट्रांसपोर्ट ऑफिसों में फ्री में मोहिया कराएगा कई बैंक और एजनसियां भी फास्टेग उपलब करा रहे हैं ये फास्टेग ट्रक, कार और जीब सहीद सभी वानों के लिए एक दिसम्बर तक फ्री है लेकिन एक दिसम्बर के बाद इस पर शुल्क देना अनिवार होगा राज़ाने दिल्ली एंसियार में करीब 50 पैट्रोल पंपों पर भी टेग की बिक्री की जा रही है फास्टेग खरीदने के लिए चाहिए कौन सा डॉकुमेंट जी हाँ इसके लिए आपके पास वाहन के कागजात, पास्पोर्ट साइज फोटो और आपकी केवाई से जुड़े दस्तावेज होने चाहिए KYC में आप अपनी कोई भी एक आईडी जिसमें आधार काड़, वोटर आई काड़, पास्पोर्ट या कोई अन्य दस्तावेज शामिल कर सकते हैं कितने में मिलता है फास्टेग पहली बार इसके लिए जोइनिंग फिस सो रुपे लगती है उसके बाद अलग-अलग भानों के लिए 200 रुपे से लेकर 400 रुपे तक सिक्योर्टी डिपोजिट देना पड़ता है आपको अपने काड़ में नियूनतम 100 रुपे का बैलेंस रखना होगा आप अपने फास्टेग को अपने बैंक अकाउंट से आउनलाइन या बैंक शाखाओ से या फिर टूल प्राजा से रिचार्ज करा सकते हैं आप चाहें तो इसे अपने अकाउंट से लिंक भी करा सकते हैं तो आप भी अगर एक दिसंबर को देश की किसी भी हाइवे पर सफर करें तो उससे पहले अपनी गाड़ी पर फास्ट टैक अटैक जरूर लगवा लें। इससे ना सिर्फ समय की बचत होगी बलकि आपकी यात्रा भी सुगम होगी। विरो रिपोर्ट लबोधे टाइम्स